नमस्ते अतुल गोपाल प्लगिन इडिया के लिए और नए एपिसोड में आपका फिर से स्वागत है आज हम लोग आए हैं फ्यूर इवी जो एक हाइदराबाद की कंपनी है उनके एक नए स्कूटर के साथ में हाइस्पीड स्कूटर और यह है इट्रैंस नियो प्यूर इवी की लेटेस्ट हाइस्पीड स्कूटर तो कंपनी का दावा यह है कि इस गाड़ी को आप सो किलोबिटर चला सकते हैं सिंगल चार्ज में हो सारी कंपनियां जो सो का दावा जिए तो आज हम लोग पता करने कोशिश करेंगे कि यह गाड़ी वाक के वाले मोर में रहेंगे और थोड़ा बहुत लेवल 3 का भी इस्तेमाल करेंगे यह रहे हमारी दिन की शुरुवात इंशन और 349 किलो मेटर्स कोडो मीटर पे बैटरी 100% चार्च और आज के दिन के शुरुवात सबसे बढ़िया चीज गाड़ी के बारे में इसकी बैटरी है इसका रेंज फ्लक्चुएशन इतना ज्यादा दिखाता नहीं है थोड़े से इंप्रूवमेंट हुए है इसके बैटरी मेनेजमेंट सिस्टम यानि की BMS में सबसे एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम लीथियम बैटरी में रहता है जिसको कहते है अंग्रेजी में थर्मल रनवे यानि कि अगर आप चार्ज डिश्चार्ज ज्यादा रेट पे कर रहे हैं बैटरी को तो हो सकता है कि बैटरी में आग लग जाए तो यह टेंप्रेशर को कंट्रोल करने के लिए काफि सारे फीचर रहते हैं जो बैटरी में रिम सिस्टम कंट्रोल करता है करेंट को लिमिट करके तो फ्योर इवी ने जनरल एलेक्ट्रिक डॉव केमिकल्स, 3M जैसे कंपनियों के साथ में काम करके स्पेसिफिक मेटीरियल और कंपोनेंट्स बनाए हैं जिसके वज़े से यह पॉसिबल हो रहा है स्झेफिक के कारिट में स्टमेए, में स्ची हीए, जिसस हैं जो इक राफिए वॉस। बाफिए हैं Ëब तो आज हमने इट्रैंस नियों का रेंज टेस्ट पूरा किया और 121 किलोमेटर में हमने हमारा टेस्ट समाप किया गाड़ी और भी जा सकती थी 125-130 तो मेरे साब से कम से कम 100 किलोमेटर तो आपकी गाड़ी चली जाने चाहिए और यह सिटी राइविंग में हम लोग हाइवे की बात नहीं कर रहे हैं सिटी ड्राइविंग में नॉर्मल 123 लेवल थोड़ा बहुत डबल सीट थोड़ा बहुत सिंगल सीट ऐसे यूज करके करीब अगर आप एक 100 किलोमेटर की गाड़ी चाहते हैं तो आप निश्चिन्त होकर के गाड़ी खरीद सकते हैं गाड़ी के फीचर्स गाड़ी के परफॉर्मेंस के बारे में हम अगली वीडियो में बात करेंगे देखते रहिए